कि नमस्का और दस विद्स शेकर पांडे संस्तान में मैं शेकर पांडे अपसवी भाइबनों का रोज की तरह आज भी स्वागत करता हूं अम्मीद के साथ की बहुत अच्छ होंगे अप्लाय लगाए भी अच्छे तरिक सब कि आप लोग पहले से जो भी जानकारी रखते हैं निशित्रूप से उसमें कुछ न कुछ जादे और वृद्धी हुई होगी आज उसी सिलसले में आगे बात को बढ़ाते हुए हम लोग बिलकुल पहले टॉपिक से इस क्लास की डेमो क्लास की शुरुआत करती चले जाएंग वो ये कि चुकी बाते बहुत पूरानी हैं प्राचीन भारत के इतिहास की तो प्राचीन भारती इतिहास के हमारे पास जानकारी के शुरूत क्या हैं आप लोग अभी तक जितनी भी सारी चीजे पहले पढ़े हुए होंगे पूरा का पूरा या विश्वात के साथ आपको वाश्वस्त करूंगा कि उसमें अब 25-30 प्रतिशत निश्यत रूप से आपके ग्यान में और वृद्धी ही होगी तमाम सारी परिछाओं में अब जो प्रश्ण पूछे या रहे हैं वो और गहराई में जाकर के पूछे या रहे हैं तो हम अब अपनी तयारी को और अंदर के अंदर बढ़ाते हुए आगे बढ़ते चले आएंगे अर्थात जितना मैक्सिमम डिप्ट हो सकता है वो साथ में लेकल के चलने का प्रयास करेंगे पिछली क्लास में हमने भारत वर्ष के संदर में कुछ बाते बताई थी भारत के संदर में जो अलग अलग नाम होते हैं प्राचीन भारत के इतिहास के अंतरगत बिखरे हुए तथ्यों हैं जो कि एक जगा समयकित करके हमें अध्यान करना होता है कभे भी जब शोत की बात किया जाता है जगे जगे पे नोट करते चले आएंगे आप जो जानते हैं उससे अब ज्यादे की बात होगी यहां पे जब भी हम शोत की बात करते हैं तो आपको यह जानकारी होगी कि शोत कभे भी दो भागों में बांट करके पढ़ा जाता है एक होता है साहितिक श्रोथ और दूसरा होता है पुरातात्विक श्रोथ साहितिक और पुरातात्विक श्रोथ दो भागों में बाढ़ करके श्रोथ का अध्यान किया जाता है साहितिक श्रोथ के अंतरगत क्या-क्या चीजे शामिल होती है तो साहितिक शोत के अंतरगार तीन टम देखने को मिलते हैं कौन कौन से एक एक देशी हो गया और दूसरा विदेशी हो गया यह जो देशी है इसको दो भाग में जब बांट लेते हैं ना धार्मिक और लोकिक यही तीन हो जाते हैं धार्मिक लोकिक और विदेशी यातियों के विवरण यह साहितिक शोत के अंतरगत तीन भागों में बटवारा होता है जिसको पहले दो भागों में किया बाद में तीन भागों में बटाया ये जो धार्मिक है धार्मिक को भी धार्मिक को जो कि प्राचीन भारत में तीन अलग-अलग धर्म प्रचलन में रहे इसमें सबसे पहला नाम आता है ब्राम्हण धर्म का दूसरे नमबर पे नाम आएगा बौत धर्म का तीसे नमबर पे नाम आएगा जैन धर्म का अर्थात इन तीन धर्मों से समन्दित जो भी साहितिक साक्ष्य हैं वो हमारे लिए अध्यान के लिए महतपूर्ण है लोकिक साहित्य में बहुत सारी किताबे आएंगी जो कि अलग-अलग समयकाल से समन्दित जानकारियां देंग उनकी विशे वस्तू क्या है किस विशे पर लिखे हुए है कि समयकाल की जानकारी देते हैं कौन सी किताब है कौन उसके रचनाकार है विदेशी यात्रियों के विवरण फिलाल हमने बात किया कि शोत कभी भी दो भागों में बांट करके पढ़ा जाता है साहितिक और पुर करनकि संदर में देशी साहितिक शोत को दो भागों में बाट करके धार्मिक और लघे कर दार्मिक चुंकि भारत में तीन धर्म इस समयकाल में प्रचक्रमने थे ब्राहमत धर्म बहुत धर्म और जैन धर्म तो इन तीन धर्मों से someone's वो कौन कौन से ग्रंथ है तो इसमें पहला ही नाम आता है वेद का आप जितना वेद के संदर में जानते हैं उससे आज काफी आगे बढ़ करके आपको जानकारी उपलब्द कराएंगे वेद के अलावा आप ब्राम्हन ग्रंथ बड़ाई महतपूर्ण धर्म ग्रंथ के तोर यहां पे सुत्रसाहित्य भी आएंगे वेदांग सुत्रसाहित्य सुत्रसाहित्य के अलावा यहां पे नाम आएगा महाकाव्य का महाकाव्य महाकाव्य के अलावा यहां पे नाम आएगा पुराण का और पुराण के साथ साथ यहां पे धर्म शास्त्र अलग से एक टॉपिक हमें देखने को मिलता है धर्म शास्त्र नोड करते चले आएंगे सारी सारी बातों को आगे बड़े पुरान के अलावा यहाँ पे धर्म शास्त्र एक बड़ा ही महत्पून मुद्दा देखने को मिलता है अब प्रश्व बनता है कि धर्मशास के अंतरगत क्या क्या चीज़े देखने को मिलती है ध्यान देंगे तो धर्मशास के अंतरगत सबसे पहला हमें धर्मसुत्र देखने को मिलते हैं धर्मसुत्र देखने को मिलते हैं पिर तमाम सारी इस्मिति ग्रंथ हैं, इस्मितियां हैं, वो देखने को मिलती हैं, और इन इस्मिति ग्रंथों पर जो लिखी हुई टीकाएं हैं, टीका, अर्थात, रिसर्च, ये सारी सारी चीजे धर्मशास के अंतरगत शामिल होती हैं, अर्थात, धर्मशास के अंतरगत, धर्मसुत्र, इस्मिती ग्रंथ और इन पर लिखी हुई जो टीकाएं हैं वो धर्मशास के ही अंतरगत शामिल होती हैं अर्थात हमने अभी तक देखा कि ये जो ब्राम्भण धर्म से समंधित साहित्य है ना वो कौन-कौन से हैं तो उसमें हमने सबसे पहले नाम लिया वेद का, फिर ब्राम्भण ग्रंथ का, फिर आरन्यक, उपनिशद, वेदांग, सुत्र साहित्य, महाकाव्य, पुरान और धर्मशास धर्मशास के अंतरगत धर्मसुत्र, समती ग्रंथ और इन पर लिखी हुई टीकाएं वेद की बात करते हैं, ध्यान देंगे, वेद, आम तोर पे आप सारे लोग जानते हैं कि ये जो वेद है, वह किस शब्द से निकला हुआ है, तो विद धातु से निकला हुआ या एक शब्द है, विद धातु से इसका जो अर्थ होता है, वो होता है ज्यान या जानना, यह भी प्रशन कई बार पूछा हुआ है अलग-अलग परिछाओं में, कि वेद का अर्थ क्या होता है, तो वेद शब्द धातु से निकला हुआ है, जिसका अर्थ होता है ज्यान या जानना अरमतोर पे आप लोगों को यह साय जानकारी नहों कुछ लोगों को जानकारी होगी भी कि वेदों की संख्या तो चार है लेकिन प्रश्री यह बनता है कि इनकी भाषा और लिपी क्या है भाषा और लिपी कोई बताएगा तो भाई वेद संस्कृत भाषा में वैदिक संस्कृत भाषा में और लिपी क्या है इनकी ब्राम्मी लिपी है याद रहेगा वेद वैदिक संस्कृत भाषा में और इनकी लिपी क्या है क्यों भाई नोट हो रहा है लिपी क्या है तो इनकी लिपी है ब्राम्ही लिपी वेदों के लिए कुछ और शब्दों का प्रयोग होता है वेद वेदों के लिए अप औरुशेय शब्द का प्रयोग होता है अप औरुशेय शब्द का प्रयोग होता है अप औरुशेय वेदों को सनहिता भी कहा जाता है अर्थात ये सारे के सारे वेद के लिए सामनार्थक शब्द जैसे हैं वेदों को अपरुषे क्यों कहा जाता है वेदों को अपरुषे इस वज़े से कहा जाता है क्योंकि ऐसा मानना है ऐसी किम्वदंती है ऐसी पौरानिक बात है कि वेदो के लिखावट जो हुई है रचना जो हुई है वो किसी सामान्य मानों के बस की बात नहीं थी अर्थात किसी सामान्य मानों की छमता से उपर कि यह रचना है वेद इस वज़ा से अपौरुशेय शब्द का प्रयोग किया गया है अर्थात किसी सामान्य मानों के पौरुश में यह नहीं था च्छमता में नहीं था कि वेद की रचना कर सकें इस वेसे अपरुशे शब्द का प्रयोग किया गया है चुकि आरंभिक काल में वैदिक काल में गुरुकुल परंपरा में वेदों का ज्यान मौखिक रूप से कराया जाता था मेधक की तरह टर्टराने वाली विवस्था थी जो गुरु होते थे वो वेदों का ज्यान सामने बैठे हुए इस्टुएंट्स को बोल बोल करके कराते थे रटा रटा करके कराते थे चूंकि इस्टुडेंट सुन सुन करके वेदों के शब्दों का या मंत्रों का ज्ञान अरजित किया करते थे इस वज़ा से इनको शुती कहा गया सनहिता इस वैसे कहा गया क्योंकि वेदों में मंत्रों का संकलन है वेदों में मंत्रों का संकलन होने की वैसे मंत्रों के संकलन की वज़ा से इसे सनिता कहा जाता है क्लियर है यह बात? क्यों भाई? क्लियर है आगे बढ़े? अपरुशे, शुती और सनिता अब यहाँ पे एक और बात देखने को मिलती है कि भाई वेदों के लिए अपरुषे शदकातों प्रयोग हो गया अर्थात रचना सामाने मानों के द्वारा नहीं की जा रही है मानों द्वारा नहीं की जा रही है लेकिन वेद है तो भाई तो प्रस्व बनता है कि वेदों की जो शुरुवात होती है आरंभ होता है वो कैसे होता है तो पौरानिक दृष्टी से देखा जाए तो वेदों के बारे में लिखा हुआ है कि ब्रह्मा जी ने क्या किया ये पौरानिक बात है वास्तविक नहीं ब्रह्मा जी ने कुछ रिशियों को कुछ रिशी को मंत्रों का प्रकाश, मंत्रों को प्रकाश के रूप में गिफ्ट किया था, प्रकाश के रूप में गिफ्ट किया, नहीं, कुछ रिशीयों को ग्यान कराया, वेद समंधी जो भी बाते हैं, कुछ रिशीयों को इन वेद समंधी मंत्रों का शब्दों का ग्यान कराया बिखरा हुआ है बिखरा हुआ है अलग-अलग रिशियों के पास अलग-अलग अग्यान है तो फिर यहां पे प्रश्ण बनता है कि भाई जब अवपुरुशे हैं मंत्रों का वेदों के मंत्रों का ज्यान ब्रह्मा जी करा रहे हैं रिशी महर्शी ऐसे बैठे वे ध्य जान साथना किये जा रहे हैं, ब्रह्मा जी अचानक से आउतरित हुए, उन्होंने ऐसे आशिरवात दिया, यहां से प्रकाश निकला, वो प्रकाश में ही, वो मंत्र भी सनलगना है, और प्रकाश सीधे ब्रह्मा जी के हां से निकलता हुआ, किसी रिशी की खोपड़ी से टच होता है, ठीक है, और मंत्र सीधे खोपड़ी में चलते जा रहे हैं, ठीक है, तो यह बात यहां पे लिखा, लेकिन यह सारे बिखरे हुए हैं, अलग-अलग रिश्यों को अलग-अलग ब्रह्मा जी ज्यान करा रहे हैं, पुरानीक बात है वास्त्विक नहीं, तो समस्या ए द्वयपायन, पुरा नाम वेद व्यास को माना जाता है, नहीं, क्रिश्न द्वयपायन वेद व्यास को वेदों के संक्लन करता के रूप में जाना जाता है, अगली बात, यह जो वेद हैं, यह जो वेद हैं, तो वेदों को ले करके एक और महत्पुन बात, कि वेदों की सं संख्या कितनी है तो चार है संख्या चार है कौन-कौन से है तो भाई ये जो संख्या चार है तो इन में चार के नाम जो है वो है एक रिगवेद अगला है सामवेद तीसरा है यजुरवेद और चोथा है अथरववेद सामाने सी बात है सबको पता है संख्याचार है कौन-कौन से है अब ये जो ध्यान देंगे ये जो रिगवेद है ये जो सामवेद है और ये जो अथर्ववेद है ये जो रिगवेद है ये जो सामवेद है और ये जो अथर्ववेद है ये पद्य में रचित हैं जबकि ये जो तीसरे नमबर पे है यजुर वेद यह अपवाद स्वरूप कौन सा एक वेद गद्य पद्य दोनों रूपों में रचित है अर्थात कुछ भाग गद्य में कुछ भाग पद्य में गद्य पद्य रूप में देखने को मिलता है एक मात्र ये जुर वेद क्लियर है आगे बढ़े तो पहला रिगवेद दूसरा सामवेद और चौथा पहला दूसरा और चौथा पद्य में है जबकि जो तीसरा है यजुर वेद, अपवाद, स्वरूप, गद्य और पद्य दोनों शैली में रचित है बारी-बारी से बात करेंगे इसमें अब जो पहला है वो है रिगवेद रिगवेद के विशे में बहुत डिटेल स्टडी करते हैं अभी रिगवेद ये जो शब्द है रिगवेद अपने आप में बड़ा ही महतपूर शब्द है रिगवेद शब्द की जो उत्पत्ती हो रही है वो किस एक शब्द से हो रही है तो इसकी रचना रिक शब्द से हो रही है किसे रिक शब्द से रिक का मतलब क्या होता है तो रिक का अर्थ जो है वो है छंद बध मंत्र, छंद बध मंत्र, छंद रूप में रचित मंत्रों का संकलन, छंद बध रूप में जो रचना है उसको रिक कहा जाता है, अब ये जो छंद बध है इसका मतलब क्या है, कि यह सुक्त शैली में रचित है, अब इसका क्या मतलब होता है यह जो च्छंद बध्ध मन्त्र है रिगवेद में इसका मतलब है कि यहाँ सुक्त शैली में रचित है तो फिर अब प्रश्ण मनता है सुक्त शैली क्या होता है तो भाई सुक्त शैली से कम तीन मंत्र निश्चित रूप से होने चाहिए तीन मंत्र का होना अर्थात एक मंत्र दो मंत्र तीन मंत्र मिला करके एक मंत्र कर दिया गया हो बात सुन में आ रही है तीन मंत्र निश्चित रूप से होने चाहिए एक साथ फिर उसके बाद गैप फिर तीन मंत्र एक साथ अर्थात, तीन मंत्रों का समूह होना चाहिए एक साथ, तब ये सुक्तशैली होता है, छंद्रबद्र रूप में जाना जाता है, क्लियर होई बात, दूसरी महत्पूर बात, ध्यान से देखेंगे, रिगवेद में जो मंत्रों की रचना की गई है, तो प्रश्ण बनता है, कि किस देवता की इस्तुती के साथ इसका आरंभ होता है, तो इसका जो आरंभ होता है, अगनी देव की इस्तुती के साथ होता है, याद रहेगा, रिगवेद का आरंभ अगनी, आग, अगनी की इस्तुती के साथ होता है, बड़ा ही महत्पूर तत्य है, और तमाम सारी परिच पूछा गया है कि किस देवता की उपासना के साथ रिगवेद का आरंभ होता है तो अगनी की उपासना के साथ रिगवेद का आरंभ देखने को मिलता है अगली महत्पून बात ये जो रिगवेद है रिगवेद की जो रचना हो रही है वो कहा हो रही है तो रिगवेद की रच कि रिगवेद की स्व stand 26 चत्र में अब अगला ही प्रशन बनेगा कि भाई रिगवेद की रचना Prophet सेंदाव छेतर में हो रही है ठीक है लेकिन नदी कोन सी है किस नदी के तड़ पर तो सरस्वती नदी के तड़ पर रिगवेद की रचना हो रही है एक एक तत्य महत्पूर्ण है क्या पूछा जाएगा नहीं पता है एक और महत्पूर्ण प्रशन बनेगा यहां पे कि भाई रिगवेद की कुल कितनी शाखाएं है तो भाई कुल शाखाओं की बात किया जाए तो रिगवेद की कुल शाखाएं जो हैं वो हैं 21 कितनी 21 रिगवेद की कुल 21 शाखाएं रही हैं जिन में से 21 में से 5 प्रधान हैं अर्थात प्रमुख हैं 5 प्रमुख हैं वो कौन-कौन से 5 हैं तो इन 5 के नाम हैं शाकल सनहिता वाशकल सनहिता आश्वलायन सनहिता आश्वलायन सनहिता साकल वाशकल आश्वलायन शंखायन शंखायन एंड मांडुक्य ये कुल 5 सनहिता या शाखाएं रिगवेद की देखने को मिलती हैं कितनी 5 अब प्रशन यहीं पर बनता है कि वर्तमान में क्या ये पांचों के पांचों उपलब्द हैं या वर्तमान में कौन सी जिवित एक शाखा है तो वर्तमान में एक मात्र यही उपलब्द है या उपलब्द है शाकल सनहिता ही साकल साखा ही एक मात्र वर्तमान में उपलब्द है अब यहाँ पे एक और बात यहाँ पे एक और बात यह जो साकल सनहिता है तो इसमें सुक्तों की संख्या कितनी है तो भाई इस साकल सनहिता में 1017 सुक्त है ध्यान से समझेगा 1017 वास्तविक सुक्त है लेकिन समय के साथ इसमें कुछ अन्य भी जोड़े जाते हैं परिशिष्ट के रूप में जोड़े जाते हैं तो रिगवेद में बाल खिल्य या परिशिष्ट सुक्तों की संख्या कितनी है तो रिगवेद में बाल खिल्य सुक्त या परिशिष्ट सुक्तों की संख्या है ग्यारा जो की बाद में जोड़े आते हैं तो एक प्रश्ण और बनता है कि वर्तमान में एक मात्र 28 सुक्त है रिगवेद میں 1028 सुक्त है कहने का मतलब क्या है कि रिगवेद की जो वरतमान में शाकल सनहिता उपलब देना उसमें 1028 सुक्त है उन 1028 में से 1017 जबकि 11 परिसिष्ट हैं दिनको बालखिली सुक्त कहा जाता है तो कुल संख्या कितनी हो जा रही है तो भाई रिगवेद में या साकल रिगवेद की साकल सनहिता में ये दोनों प्लस हो जाएंगे, कुल हो जाएगा, एक हजार अठाइस सुक्त हो जाएगा बात सम्झारी है, एक हजार अठाइस कहां से आया, क्लियर है ठीक है, चले, अब एक और गहराई वाली बात, जिनको निट का पेपर देना है, उनके लिए एक और गहराई वाली बात ये जो रिगवेद में ये जो बालखिल्य है ना, ग्यारह, ये जो परिसिष्ट है ना, या बालखिल्य ग्यारह है इन ग्यारह का ग्यारह सुक्तों का उलेख कहां किया गया है ये बहुत ही गहराई की बात हो जा रही है ये जो रिगवेद के बालखिले हैं या परिशिष्ट हैं या ग्यारह सुक्त हैं इनका उलेक रिगवेद के या शाकल सनीता के आठमे मंडल में देखने को मिलता है कहां पे आठमे मंडल में देखने को मिलता है यह जो परिशिष्ट है बालखिल्य है या ग्यारा सुथ है चले आगे बात करेंगे अब रिगवेद की बात हो रही है कुछ और नई बाते हैं रिगवेद समंदी कुछ नई बाते हैं बहुत सारी नई-नी बातों की जानकारी आपको होती चलिजाएगी आज रिगवेद एक प्रश्ण पूछा जाता है कि निम्रेखित में से किस एक गरंथ के साथ नाम सुना होगा अवेश्टा जिन अवेश्टा अवेश्टा के साथ रिगवेद की अद्भुत समानता देखने को मिलती है अद्भुत समानता देखने को मिलती है किस के साथ अवेश्टा के साथ एक प्रश्ण और पूछा जाता है कि भाई ये जो रिगवेद है रिगवेद एंड अवेस्ता जो है ये किस वर्ग की किस वर्ग के साहित्य हैं किस वर्ग के यह ग्रंथ हैं तो ये हैं भारोपिय वर्ग के ओंसे भारोपिय वर्ग के यह ग्रंथ हैं भारोपिय वर्ग के अब प्रशन बनता है कि भारोपिय वर और लिएस्ट प्राचीनटम घ्रंत कौन से हैं तो भाई भारोपी वर्ग के प्राचीनटं अवेस्टा और रिगवेद हैं अब इसमें भी एक प्रश्ण बनेगा इन दोनों में भी सबसे जादे प्राचीनटम कौन सा है तो सबसे प्राचीनतम, सबसे शब्द ही यूज करना गलत है, प्राचीनतम का मतलब ही होता है automatically सबसे पुराना, तो भाई आपके समझ के लिए बता रहा हूं, इन दोनों प्राचीनतम में से भी प्राचीनतम कौन है, तो सबसे ज़्यादा प्राचीन हो जा रहा है लेकर के कुछ और सारी बात नहीं, जो कि आपको पहले से भी पता होंगी, यह प्राचीनतम वेद है जिसे जानकारी की समयकाल की मिलती है, तो जानकारी 1500 से लेकर के 1000 इसापोरो के बीच की जानकारी मिलती है, यह जो समय काल है यह पुर्ववैदिक काल का समय है चुकि पुर्ववैदिक काल की जानकारी का एक मात्र श्रोत याद करेंगे पुर्वैदिक काल की जानकारी का एक मात्र श्रोत किस समय काल का पुर्वैदिक काल की जानकारी का एक मात्र श्रोत रिगवेद है यही कारण है कि इस समय काल को पुर्वैदिक काल को या पंदरा सो से एक जारी सा पुर्व को रिगवैदिक काल भी कहा जाता है क्यों भाई? रिगवैदिक काल भी इसी कारण इसको कहा जाता है अगली बात, यह जो रिगवेद है, तो रिगवेद में किस प्रकार के मंत्र हैं, किस प्रकार के मंत्र हैं, यह सारे महत्मूर्टत्य हैं, तो भाई इसमें देवताओं की प्रार्थना से समंधित मंत्र दिये गए हैं, देवताओं की प्रार्थना से समंधित मंत्र हैं, कहां पे रिगवेध में देवताओं की प्रार्थना से समधित मंत्र है अब प्रश्ण बनेगा कि यह जो डेवताओं की प्रार्थना से समधित मंत्र हैं तो इन मंत्रों का पाठ कौन करता है या पूरोहित g-ion है उसान साथ अब रिग्वेद का विभाजन देखते हैं तो रिग्वेद का जो विभाजन हैना वह कुल कितने मंडल में 10 मंडल में कितने मंडल में दस मंडल में, दस मंडल में, सुक्तों की संख्या कितनी है, तो सुक्त हो गए 1017 प्लस 11 बाल खिली या परिशिष्ट, सुक्त हो गए 1028, मंत्रों की संख्या कितनी है, तो मोटे तोर पे 10600, एक्जेक्ट नहीं है, मोटे तोर पे 10600 यह मंत्र है, मंत्रों का पार्ट कौन कर रह है होता या होतरी कर रहा है यह सुक्त के विशए में आपको बता दिया 2017 प्लस 11 कैसे है 10028 कैसे हो रहा है वो भी बता दिया यह जो 10 मंडल है अब इस 10 मंडल को लेकर के भी कुछ बाते बनती है दस मंदल को ले करके वो यह कि दस मंदल कौन सा एक यूरोपी विद्वान है जिसने इन दस मंदलों का कालक्रम निर्धारित किया हुआ है तो भाषा आधार पर आधार पर एक विद्वान है जिनका नाम है ओल्डेन बर्ग नाम याद करना है ओल्डेन बर्ग ओल्डेन बर्ग ने इन दस मंदलों का कालक्रम के हिसाब से बटवारा किया हुआ है से विभाजन किया हुआ है कौन ओल्डेन बर्ग नाम याद रहेगा ओल्डेन बर्ग ओल्डेन बर्ग ने अगली बात यह जो दस मंदल है ना यह जो मंदल हैं दस मंदल इनको लेकर के कुछ बाते और बनती है पहली बात कि प्रत्येक मंदल किनी रिशियों से संबंधित हैं पहली बात कौन-कौन से वो भी देखते हैं किनी रिशियों से संबंधित हैं वो कौन-कौन से हैं वो भी देखेंगे संबंधित हैं दूसरी बात यह जो दस मंदल है इसमें दो से लेकर साथ तक लेकर साथ तक इसका मतलब यह नहीं कि सिर्फ दो और सिर्फ साथ यह नहीं है दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ मंडल यह जो हैं इनको क्या कहा जाता है इनको वंश मंडल कहा जाता है या इनको रिदे मंडल कहा जाता है या इनको कुल मंडल कहा जाता है ये चार शब्दावलिया का प्रयोग किया गया है दो से लेकर के साथवे मंडल तक कि ये जो दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ मंडल है इनको समलित रूप से, अकेले केले नहीं समलित रूप से, वंश, या, रिदय, या, कुल, या, रिशी मंडल के तोर पे जाना जाता है क्यों जाना जाता है क्योंकि ये प्राचीनतम मंडल है अर्थात, सबसे पहले जिन मंडलों की रचना हुई तो वो प्राचीनतम मंडल कहे जाएंगे वो प्राचिन्तम मंडल कौन से हैं? दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ प्राचिन्तम सबसे पहले इनकी रचना होती है इस वज़ा से इनको वंशिया, हृदयया, कुल्या रिशि मंडल कहा जाता है अब प्रश्ण बगता है इनके बाद कौन से मंडलों की रचना होती है? ओल्डेन बर्ग ये साब ये सारी बाते बता रहे हैं कि पहले किसकी रचना होती है फिर बाद में? फिर बाद में इसके बाद जो रचना होती है आठमे और नवे मंडल की होती है और लास्ट में किसकी किसकी रचना हो रही है पहला और दस्वा मंडल अर्थात सबसे बाद का कौन सा मंडल है सबसे बाद का पहला और दस्वा मंडल सबसे बाद का है एक चीज दूसरा अगर एक शब्द यूज कर लिया गया कि नवीनतम मंडल कौन सा है यहीं लोग गलती कर जाते हैं अगर नवीनतम मंडल पूछ लिया गया नवीनतम का अफ़ल बिलकुल नया नया जो सबसे बाद का ह सबसे नया होगा हमारे लिए तो नमिंतम मंदल या सबसे बात का जो मंदल है वह भी कौन सा होगा पहला और दस्वां ही तो होगा ना पहला और दस्वां मंदल ही नमिंतम होगा या सबसे बात का पहला और दसवा अब एक प्रश्ण बनता है कि भाई ये कुल 10 मंदल है 10600 मंत्र है श्लोक है तो कौन से मंदल में कौन से मंदल में सरवाधिक सुक्त देखने को मिलते हैं तो भाई याद करेंगे ये जो दसवा मंदल है ना दसवा मंदल सरवाधिक 1028 में से सरवाधिक सुक्त कौन से मंदल में देखने को मिलता है दसवे मंदल में ही सरवाधिक एक और तथ्या निकल करके आता है सरवाधिक सुक्त दसवे मंदल में ही देखने को मिलता है अगली बात करेंगे उमीद करते हैं कि ये बहुत सारी नई बातों की जानकारी आपको हो रही है जो आप पहले से जानते हैं जानते है तो भाई प्रते कमंडल किनी रिशियों से समिंधित है तो वो कौन-कौन से मंडल है थोड़ा सा उस पे बात करते हैं अगर पहले मंडल की बात किया जाए ध्यान से देखेंगे प्रतेक मंडल किनी रिशियों से सम्मंधित है प्रतम मंडल की बात करें तो प्रतम मंडल किसी एक रिशी से सम्मंधित नहीं है बलकि कई रिशी है कौन से कुल वाले रिशी है तो कन्व कुल वाले रिशी है कन्व रिशियों से समंधित यह मंदल है कन्व एक रिशी नहीं कई रिशियों कन्व रिशियों से समंधित यह मंदल है कन्व रिशियों से समंधित प्रथम मंदल है और बिलकुल नई बात कौन से मंदल में दासराग युद्ध का वर्लन है यह तो आपको अच्छे से पता है कौन से मंडल में दाश राग युद्ध का 10 राजाओं का युद्ध सात्वा मंडल आपको पता है लेकिन एक नई बात जो आपको नहीं पता है और कभी भी यह प्रशन नहीं पूछा हुआ है किसी भी परिच्छा में अगर ये प्रशन पूछे आ जाए कि रिगवेद के कौन से मंडल में 20 राजाओं के युद्ध का वर्लन किया गया है 20 राजाओं का युद्ध कौन से मंडल में देखने को मिलता है तो 10 का युद्ध कौन से मंदल में देखने को मिलता है पहले मंदल में बीस राजाओं के युद्ध का उलेख मिलता है याद रहेगा तो भार दूसरे मंदल की बात करते हैं यह जो दूसरा मंदल है घ्रितिय मंधल ज किसे समंदित है निशित रूप से आप जानते हैं गृत समद रिशी से समंदित है गृत समद अब गृत समद को ले करके एक और महत पूर्ण बार कि विश्व का विश्व का प्रथम इंजीनियर किसे कहा जाता है तो विश्व का प्रथम अभियांत्रिकी हिंदी में शब्द अभियांत्री की किसको कहा जाता है तो विश्व का प्रथम अभियांत्री की गृत्समद रिशी को ही कहा जाता है याद होना चाहिए याद होना चाहिए तीसरे मंडल की बात करें आपको याद होगा ही तीसरा मंडल तीसरा जो मंडल है ना वो किस से समधित है विश्वामित्र समधित है यतनी तो बात आप जानते ही है और विश्वामित्र ने ही गायत्री मंद्र की रचना की तो गायत्री मंद्र का उलेख कौन से मंडल में है तो गायत्री मंद्र का उलेख तीसरे मंडल में है अब एक प्रशन जो आपको नहीं पता है कि विश्वामित्र कौन से कुल के थे तो याद करेंगे विश्वामित्र कुसिक कुल के थे कौन से कुल कुसिक कुल के थे याद रहेगा नया नया प्रशन आपके लिए कुसिक कुल के विश्वामित्र थे गायत्री मंत्र की रचना जो हुई इसका उद्देश क्या था तो गायत्री मंत्र की रचना का उद्देश जो था वह उद्देश था अनारियों को आर्य बनाना अनारियों को आर्य बनाने के लिए विश्वामित्र के द्वारा गायत्री मंत्र की रचना की गई गायत्री मंत्र की रचना क्यों हो रही है अनारियों को आरे बनाने के लिए तीसरी महत्पुन बाद कि ये जो गायत्री मंत्र है किस देवी को समर्पीत है तो भाई यह सवित्री सवित्री देवी को समर्पीत है अब ये सवित्री कौन है तो ये जो सवित्री देवी है सुरी का ही एक रूप है और किस काल की देवी है प्रातह काल की देवी है याद रहेगा अगली बात करेंगे ये जो चौथा मंडल है चौथा मंडल सारे लोगों को जानकारी होगी चतुर्थ मंडल किसे समंदित है रिशी का नाम है वाम देव पांचवा मंडल किसे समंदित है तो पांचवा मंडल अत्री जी से समंदित है नहीं नाम बहुत अच्छे से आप लोग जानते हैं छठा मंडल की अगर बात किया जाए तो छठा मंडल के से समंदित है वसिस्ट नाइए भारतवाज तो भाई भारतवाज है ना भारतवाज सात्वा मंडल वशिष से समंदित है अब आठवा मंडल कौन सा हो जाएगा तो भाई आठवा जो मंडल है आठवा एक रिशी कन्वरिशी से समंदित है नवा मंडल से जुड़े हुए एक रिशी जो है नवे मंडल से जुड़े हुए जो एक रिशी है उनका नाम है अंगीरस कई बार आठ्वा के लिए यूज किया जाता है कन्व और अंगीरस लेकिन अगर अलग-अलग करके देखें तो आठ्वा से समधित है कन्व रिशी, नवे समधित अंगीरस लेकिन इसी में एक बात और निकल करके आती है यह मंडल किसको समर्पित है तो यह मंडल सोम को समर्पित है सोम को समर्पित है अब सोम क्या है भाई तो भाई यह जो सोम है यह एक व्रिक्ष है इस व्रिक्ष से एक पेपदार्थ बनाय जाता है जिसको कहा जाता है सोम रस यहाँ अब प्रश्ण मन्ता है यह अब रिख्छ कहां पाया जाता है तो हिमाले की एक चोटी है हिमाले की जो चोटी है उसका नाम है मूजवंत चोटी मूजवंत परवत या चोटी तो नवा मंडल सुम से समबन्दित है दस्वे मंडल की बात करते हैं बहुत ध्यान से देखेंगे, अच्छा ये जो आठा मंडल है, उसको नोट किया क्या, ये जो आठा मंडल है कर्व से, ठीक है, एक ये जो सातवा है ना, इसको भी नोट करने जरा ये जो सातवा है ना वसिष्ट से संबंदी जो है साथ वां यह मंडल वरून देव से संबंदीत है वरून देव को समर्पित है एक नया प्रश्ण नोट कर लें साथ वां वसिष्ट से संबंदीत रिशी हैं वसिस्ट लेकिन किस देवता को समर्पित है तो जैसे नवा सोम को समर्पित है वैसे ही सात्वा को नोट कर लेंगे वरुण देव को समर्पित यह मंडल है दस्वे की बात करेंगे बड़ा ही महत्पूर्ण मंडल है दस्वा मंडल यह जो दस्वा मंडल है बहुत सारे लोग हैं तो कभी यह प्रशन नहीं बनता है लेकिन दस्वे मंडल को ले करके कुछ तत्य निकल करके आते हैं जैसे सरवाधिक शुक्त कौन से मंडल में देखने को मिलता है तो आपको पहले बदा दिया, यहां पे देखने को मिलता है, इस दस्वे मंडल में ही नदी सुक्त भी है, इस दस्वे मंडल में ही सुर्य सुक्त भी है, इस दस्वे मंडल में ही विवाह सुक्त भी है, विवाह सुक्त कौन से मंडल में है, तो विवाह सुक्त भी इसी में है, नदी सुक्त हो गया, सुरी सुक्त हो गया इसमें ही पुरुष सुक्त भी है पुरुष सुक्त भी इसी दस्वे मंडल में है और तो और एक और नासदीय सुक्त भी इसी मंडल में देखने को मिलता है नासदीय सुक्त, इटीसी कर देते है अपने आप में बड़ाई मतपूर्ण तत्या है देखते हैं क्या क्या है यह जो दस्वा मंडल है जिसमें यह सरवाधिक सुक्त हैं एक है नदी सुक्त प्रस्ट बनेगा कि रिगवेद के रिगवेद के कौन से मंडल में नदी सुक्त का उलेक है उलेक है दस्वा मंडल में रिगवेद के दस्वा मंडल के नदी सुक्त में या रिगवेद के नदी सुक्त में कितनी नदियों का उलेक है तो याद करेंगे 19 नदी का उलेक है यह संपूर्ण रिगवेद की बात नहीं और यह बात हो रही है, रिगवेत के दस्मे मंडल में जो नदी सुक्त है उस नदी सुक्त में कुल 19 नदी का उलेक है, याद रहेगा दूसरी महत्पूर बात यह जो सुरी सुक्त है, सुरी सुक्त में क्या बात लिखी हुई है तो विवाह संसकार के विवाह संसकार से संबंधित अनुस्ठानों का वर्लन कहां देखने को मिलता है अनुस्ठानों का वर्लन सुरिय सुक्त में देखने को मिलता है याद रहेगा रिगवेत के दस्वे मंडल में सुरिय सुक्त का उलेक है सुरी सुक्त में विवाह संसकार से समधित अनुस्ठानों का वर्लन उपलब्द है अब ये जो विवाह सुक्त है तो विवाह सुक्त में क्या दिया हुआ है विवाह सुक्त में ही विवाह गीतों का उलेख मिलता है याद रहेगा विवाह गीतों का उलेख विवाह सुक्त में देखने को मिलता है पुरुष सुक्त में क्या है? तो भाई पुरुष सुक्त में ही रिगवेत के दस्वे मंडल के पुरुष सुक्त में सबसे पहले वण व्यवस्था का प्राचीनतम साक्ष मिलता है तो वर्ण व्यवस्था का प्राचीन तमसाच्य या शुद्र शुद्र का सर्थम उलेख पुरुश्र सुक्त में ही देखने को मिलता है नासदीय सुक्त रिगवेद के दस्वे मंडल में नासदीय सुक्त का उलेख है नासदीय सुक्त में क्या जानकारी मिलती है इसमें ही इस सुक्त में ही नासदिय सुक्त में ही इसमें ही सर्वप्रथम क्या बात लिक्योई है निरगुन ब्रह्म की अवधारना का उलेख मिलता है निरगुन ब्रह्म निरगुन ब्रह्म काहने का मतलब क्या है एकेश्वरवाद एकेश्वरवाद कि संकल्पना का उलेख म मिलता है याद रहेगा क्यों भाई कि दस्वे मंडल की बात हो रही है आगे बढ़ें दस्वे मंडल एक प्रश्ण पूछा जाएगा एक प्रश्ण पूछा जाएगा कौन से मंडल में या कौन से वेद में पूररवा उर्वशी समवाद देखने को मिलता है आप तोर पे आप जानते हैं रिगवेद में पूररवा उर्वशी समवाद देखने को मिलता है अगर मंडल पूछ लिया गया साथवा आठवा नौवा दस्वा तब फिर क्या होगा तो रिगवेद में तो है पुरर्वा उर्वशी समवाद रिगवेद के कौन से मंडल में दस्वे मंडल में इसके साथ साथ एक और विद्वान एल एल समवाद कौन से मंडल में देखने को मिलता है एल समवाद दस्वे मंडल में ही देखने को मिल यह सारे कि सारे अपने आप में बड़ा ही प्रमुक्तत है, नेट की तियारी करने वाले हो, एंटी ग्रेड बहुती गहराई में जाकर के प्रसन पूछे जाएंगे फाई, लोग सेवायोग का पेपर होगा, गहराई में जाकर के सताई अस्तर पेपर प्रशन नहीं बनेगा वहाँ पे, विशे का बड़ा ही जादे महत्पूर्ण रोल है लोग सेवायोग में, तो चीजों को गहराई में ले करके जाने की जुरत है, अब टीजीटी का पेपर दिया हो आप मेंसे कुछ लोग उने इतिहास में कितने 20 प्रश्न खतरनाक पूछे हुए थे तो हमें अपने तयारी का अस्तर और गहराई में ले ही जाना पड़ेगा चलते चलते एक-दो बाते और यह जो रिगवेद है ना रिगवेद में सर्वप्रथम उल्लिखित तत्य या साक्ष कौन कौन से हैं जैसे आपको पता होगा सूर्य और चंद्रगरहन का सबसे पहला साच कौन से ग्रंथ में मिलता है तो सर्वप्रथम तत्य या साक्ष रिगवेद में जो मिल लहा है सूर्य गरहन की जानकारी सबसे पहले रिगवेद ही देता है सबसे पहला उलेख सूर्य गरहन समंधी बातों का रिगवेद में चंद्रगरहन का उलेख रिगवेद में ही इसके अलावा शल्य चिकित्सा का भी प्राचीनतम उलेख रिगवेद में ही देखने को मिलता है इसके अलावा बहुत सारे लोग परशान रहते हैं असतो मा सद गमया होगा के नहीं होगा तो भाई होगा रिगवेद में होगा यह कहां पर प्रयोग किया गया है तो भाई रिगवेद में ही इसका उलेख है इसके अलावा विवाह संसकार का प्राचीनतम उलेख कहां पर देखने को मिलता है भारतिय नाटक विधा का प्राचीनतम साक्ष कहां देखने को मिलता है तो प्राचीनतम साक्ष यह नाटक कथा कहानी वाला नाटक हिंदी साहिद वाला साक्ष रिगवेद में ही प्रेम विवाह का प्रक्रम साक्ष भी रिगवेद में ही रिगवेद के संदर में रिगवेद के कुछ सुक्तों की रचना एक विप्ति कर रहे हैं तो यह नाविया कर रहे हैं रिगवेद के कुछ सुक्तों की रचना गौतम राहुगण के द्वारा की यह थे अगली बात रिगवेद के कुछ मंत्रों या सुक्तों की रचना कुछ विदूशियों के द्वारा किया जा रहा है कुछ विदूशियों के द्वारा के द्वारा किया जा रहा है आपको नाम याद होगा कुछ ऐसी मिलाएं हैं जिनों ने रिगवेद के कुछ मंत्र या सुब्तों की रचना की भी थी एक बात आपको जो कई बार बताया हुआ है कि इन नामों में उपरोक्त नामों में कौन सा एक नाम शामिल नहीं है तो उपरोक्त नामों में गारगी का नाम शामिल नहीं है क्यों नहीं सामिल है क्योंकि गारगी जो है गारगी उत्तरवैदिक काल की महिला है बात खत्म हो जा रही है ठीक है अब आप पहले कितना जानते थे रिगवेद के बारे में और निशित रूप से आज की जो क्लास हुई अगर प्रॉपर वे में नोट किया होगा आपने तो निशित हो जाएगा रिगवेद को ले करके ऐसे ही सामवेद, यजुरवेद और अथरवेद के विशे में भी बात करेंगे मिले फिर मिले फिर कोई और बात होगी, कमेंट शिक्सम लिखेगा, ठीक है? करेंगे